वेलकम है आप सभी का Logic Study में। आज हम लोग फिर से एक सेशन कवर कर रहे हैं जो कि सामान्य हिंदी की होगी। आज का हमारा सेशन पांचवा सेशन है। इससे पहले चार सेशन हम लोगों ने कर लिए हैं जिसमें 80 क्वेश्चन हम लोग कवर कर चुके हैं ऑलरेडी। आज हम लोग इस सेशन में पूरे पूरे 100 क्वेश्चन कवर करेंगे, तो आप लोग सेशन को बहुत ही ध्यान से देखिएगा। लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी जानकारी आपको इस बुक के बारे में दे दूँ, जैसे आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो पाए। और ये बुक आपकी है चक्षु पब्लिकेशन की सामान्य हिंदी की बुक, जिसमें आपको 2000 प्लस previous year question देखने को मिलेंगे। आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बुक आपके लिए बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट है सामान्य हिंदी के लिए। मान लेते हैं कि आपको पढ़ना है अध्याय वन, चैप्टर वन पढ़ना है, हिंदी भाषा का विकास कैसे हुआ है। तुरंत आपने देखा एक से सोलह नंबर तक पेज में है, तुरंत पलट करके आप आए चैप्टर नंबर वन पर यहाँ पर आ गए और चैप्टर वन नंबर वन पर हिंदी भाषा का विकास आपको लिखा हुआ मिलेगा। और जैसे ही आप यहाँ पर पढ़ेंगे इसका वर्गीकरण, सिर्फ और सिर्फ चार पॉइंट आपको पढ़ने हैं और चार पॉइंट में पूरा वर्गीकरण आपका खत्म और सारी चीजें आपको क्लियर। ऐसा नहीं उठा के पूरी थियरी भर दी गई और बुक के जैसे और बुक वाले करते हैं और आप वहाँ पर कंफ्यूज हो गए, बोर हो गए, ऐसा नहीं है। बहुत ही प्यारे से बुक है, सारी चीज़ें पॉइंट वाइज लिखी हुई हैं, आप आराम से पढ़ सकते हैं, अपनी प्रिपरेशन और अच्छी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बुक आप परचेज कर सकते हैं किसी भी ऑफलाइन स्टोर पर, ऑनलाइन लेना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ऑन FLIPKART, AMAZON कहीं से भी परचेज कर सकते हैं। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। आपकी स्क्रीन पे इससे पहले हम लोगों ने चार सेशन कवर कर लिए हैं, पूरे 80 क्वेश्चन। अगर वो सीरीज़ आपने नहीं देखी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पूरी सीरीज़ आप देख लेना, बहुत ही प्यारा सा सेशन है। और हमेशा की तरह आपको क्या करना है, क्वेश्चन नंबर 81 से हम 100 क्वेश्चन को कवर करेंगे और इसके बीच में आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं इसका भी रिप्लाई नीचे कॉमेंट में ज़रूर करना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 81, अशुद्ध युग्म को आपको पहचानना है, इसमें कौन सा जो युग्म है वो अशुद्ध है। तो 81 का हमारा देखो, सबसे पहले ऑप्शन की बात कर लेते हैं। उल्टी गहन, उल्टी गंगा बहाना तो प्रतिकूल कार्य, बिल्कुल सही है ये। दूसरा है कलेजे पर सांप लौटना, डाह करना यानी कि बहुत ज़्यादा रोना घोना, तो ये भी बिल्कुल सही है। टका सा मुंह लेकर रह जाना, मतलब कि मुंह लटका लेना तो शर्मिंदा होना, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन जो डी ऑप्शन आप देख रहे हैं, तिल का ताड़ बनाना, मतलब कि किसी छोटी बात को बहुत बढ़ा चढ़ा करके कहना, लेकिन यहाँ पर क्या लिखा है, बात को छोटी करना, तो यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा। ठीक, आगे बढ़े, घुड़सवार कौन सा शब्द है? घुड़सवार, क्वेश्चन नंबर 82। देखो घुड़सवार किसी दो चीज को जोड़ के बनाया गया यौगिक है ये। ठीक है, घोड़े की सवारी, जो घोड़े की सवारी करता हो घुड़सवार, क्या है ये, यौगिक हो गया। ठीक है, धर्माधर्म में प्रयुक्त समास कौन सा होगा? धर्माधर्म, बताओ भाई, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, इसमें से कौन सा समास होगा? एक तो सबसे पहले ये आप समझो, इसमें थोड़ा सा ज्यादा कुछ मतलब अपर लेवल पे इसमें आपसे समास पूछ लिया है, सिर्फ इतना समझना है आपको, धर्माधर्म में कौन सा समास होता है, द्वंद्व समास होता है। लेकिन इसमें पूछ रहा है द्वंद्व में भी कौन सा समास, तो आप बताएंगे वैकल्पिक द्वंद्व समास। ठीक है, आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर 84, अ, निम्न में से योग रूढ़ शब्द कौन सा है? योग रूढ़ शब्द आप सिंपल समझें, एक तरीके का जो बहुब्रीय समास होता है उसको हम योग रूढ़ शब्द कह सकते हैं, ठीक है। तो योद्धा तो ऐसा कुछ है नहीं, राक्षस ऐसा कुछ है नहीं, सुर ऐसा कुछ है नहीं, लेकिन जो जलद है ना इसका मतलब शायद बादल होता है, तो बी ऑप्शन हमारे यहाँ पर बादल या पानी होता है। मैं दोनों में बहुत कंफ्यूज रहता हूँ, पानी और बादल के पर्यायवाची में। आप लोग कॉमेंट में बताना कि जलद का मतलब क्या होता है। तो योग रूढ़ शब्द जलद ही होगा, लेकिन ठीक है। बत्तीस शब्द का तत्सम रूप क्या होगा? देखो मैं, मैंने अपने सामने कोई बुक नहीं खोल रखी है, कोई कॉपी नहीं खोल रखी है, सिर्फ आपको ऐसे ही मैंने pdf खोला आपको बताना स्टार्ट कर देता हूँ, इसीलिए मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता हूँ कभी-कभी किसी क्वेश्चन में, आप लोगों से पूछ लेता हूँ, है ना। बत्तीस शब्द का तत्सम शब्द कौन सा होगा? क्वेश्चन नंबर 85। देखो जो बत्तीस शब्द है ना उसका तत्सम होगा वर्तिका होता है, डी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर 86, तद्भव शब्द का आपको इसमें से चयन करना है। तद्भव और तत्सम क्या होता है 10 सेकंड में समझ लो। तद्भव वो शब्द होता है जो हम अपनी आम बोलचाल की भाषा में इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, यानी कि वो ऐसे शब्द जो Sanskrit से आए हैं लेकिन हमने उनको अपनी बोलचाल की भाषा में सही कर लिया। जैसे अगर मैं कहूँ सूर्य, तो सूर्य क्या है, एक तत्सम है, लेकिन मैं कहूँ सूरज तो हमने, हम लोगों ने अपने हिसाब से ढाल लिया ना सूरज, तो इसलिए सूरज हमारा तद्भव हो जाएगा और सूर्य क्या होगा, तत्सम होगा। और यहाँ पे पूछ रहा है तद्भव कौन सा होगा, यानी हमारी आम आम बोलचाल की भाषा में क्या होगा, तो ए ऑप्शन होगा केला होगा, ठीक। आगे बढ़ें, रिक्शा शब्द कैसी भाषा है? रिक्शा, देखो क्वेश्चन नंबर 87 का डी ऑप्शन होगा, रिक्शा एक जापानी है, ठीक है, जापानी भाषा है। आगे बढ़े, जापानी भाषा से लिया गया शब्द है। क्वेश्चन नंबर 88, विलोम शब्द इसमें से कौन सा युग्म सही नहीं, सही है पूछ रहा है, नहीं नहीं सही है। तो लौकिक क्या होता है, भौतिक नहीं होता है, लौकिक क्या होता है, पारलौकिक होता है, तो ठीक। बाकी कोमल की बात करें तो कोमल का मधुर नहीं होता है, इसमें विलोम पूछ रहे हैं ना, तो कोमल का मधुर नहीं होता है, क्या होता है, कठोर होता है। अस्त का व्यक्त नहीं होता है, अस्त का व्यस्त होता है, और यहाँ पर डी ऑप्शन जो है वो हमारा सही होगा। मान का क्या होता है, अपमान होता है। दो शेर घी में कौन सा विशेषण होगा आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 89, दो शेर घी, देखो इसमें क्या बोल रहा है, कोई सर्वनामिक विशेषण है नहीं, दो तो भले ही आगे लिखा हुआ है तो संख्यावाचक विशेषण, तो कुछ लोग दो ऑप्शन आपके सामने है, या तो संख्यावाचक हो सकता है या परिमाणवाचक हो सकता है, गुणवाचक तो होगा नहीं। तो दो ऑप्शन बात करते हैं, दो शेर घी, तो यहाँ पर किसी संख्या की बात नहीं की जा रही, पूरे के पूरे वर्ड की बात की जा रही है, दो शेर घी, तो इसमें परिमाण की बात की जा रही है कि भैया दो किलो घी दे दो, दो शेर घी दे दो, तो इसमें क्या है, एक परिमाण की बात की गई है, ठीक है। आगे बढ़े, बृहस्पति में कौन सा समास है, बताओ भाई, बृहस्पति में कौन सा समास है? क्वेश्चन नंबर 90, बृहस्पति में कौन सा समास है? अलुक तत्पुरुष समास होता है बृहस्पति में, ठीक। क्वेश्चन नंबर 91, देख लो साकेत नगरी है यही, स्वर्ग से मिलने गगन में जा रही, उपयुक्त पंक्ति में अलंकार इसमें से कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 91, देखो देख लो साकेत नगरी है यही, ये देख लो यही साकेत नगरी है जो स्वर्ग से मिलने गगन में जा रही है। बहुत सारी चीजों को बहुत बढ़ा चढ़ा के बोला गया है, अतिशयोक्ति इसमें अलंकार होगा, तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 92, लोह या लातिका भी भर आई मधु मुकुल नवल रस गागरी। अब पूछ रहा है इसमें से कौन सा अलंकार होगा। क्वेश्चन नंबर 92 का मानवीयकरण अलंकार होगा, इसमें ए ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर 93, आयु ह्यू मधुमास के प्रियतम एह नाही, आए यू मधुमास के प्रियतम एह नहीं। दो दो चीजें एक ही साथ रिपीट हो रही हैं। क्वेश्चन नंबर 93 जब रिपीट होती हैं तो वहां पर वक्रोवृत्त अलंकार हो जाता है, सी ऑप्शन यहां पर करेक्ट होगा। ठीक है, आगे बढ़ें। क्वेश्चन नंबर 94, निम्न में से विधानवाचक वाक्य इसमें से कौन सा होगा? विधानवाचक, देखो जाड़े की धूप बहुत प्यारी लगती है, ऐसे ही समझ लो, सिंपल सिंपल सा। विधानवाचक क्या होता है, जो मतलब यूनिवर्सल ट्रुथ जो आप कह सकते हो ना कि ये यूनिवर्सल ट्रुथ जो चीज़ें हों, तो क्या है, जाड़े की धूप बहुत प्यारी लगती है, तो अगर ठंडक लग रही है, धूप में बैठ रहे हो तो क्या होगा, प्यारा लगेगा ही ना, तो डी ऑप्शन हमारे यहाँ पर करेक्ट होगा। ऐसा सिंपल सा अपने हिसाब से ट्रिक बना लिया करो। क्वेश्चन नंबर 95, निम्न में से आज्ञावाचक वाक्य कौन सा होगा, इसमें से चयन करना है। क्या वह घर गया, इसमें कोई आज्ञा मानी गई है? नहीं, इसमें तो पूछा जा रहा है उसे घर जाना चाहिए, इसमें आज्ञा नहीं दी जा रही है, ये भी हमारा गलत होगा। हो सकता है अभी तुम मेरी बात ना समझो, इसमें समझाया जा रहा है लेकिन आज्ञा नहीं दी जा रही है, लेकिन तुम मेरे साथ घर चलो, इसमें एक आज्ञा की बात की जा रही है, तो 95 का डी ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर 96, छाती के बल चलने वाले के लिए एक शब्द इसमें से कौन सा होगा? तो जो छाती के बल चलते हैं उनके लिए एक शब्द है उरग। क्वेश्चन नंबर 96 हमने कवर किया। 97 हमारा है कि नानी कुंवारी मर गई नवासे के नौ नौ ब्याह, लोक जो लोकोक्ति है उसका अर्थ क्या है? क्वेश्चन नंबर 97, व्यर्थ की सेखी बघारने वाले को क्या कहते हैं कि नानी कुंवारी मर गई नवासे के नौ नौ ब्याह, तो ए ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन होगा। देखो दो चीज़ें आपके एग्जाम में इस बार चेंज होंगी, वो ये चीज़ें हैं कि आपके एग्जाम में साहित्य के कुछ क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, जबकि 4 से 5 क्वेश्चन कम से कम साहित्य से आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। दूसरा जो आपको अलंकार पूछा जाएगा और दूसरा जो आपका छंद पूछा जाएगा वो भी थोड़ा से अच्छे लेवल के होंगे, जो आपको पैराग्राफ दिए जाएंगे थोड़े अच्छे होंगे, तो इसलिए अलंकार और छंद अच्छे से पढ़ लेना। ठीक, बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये तो सिलेबस में है नहीं, तो सिलेबस में है नहीं फिर भी आपको 1 से 2 क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 97 हमने कवर किए हैं, 2-3 क्वेश्चन और हैं। क्वेश्चन नंबर 98 है, इस वर्ष मेरा बैल भी मर गया और चोरी भी हो गई, इसी को कहते हैं, क्या कहते हैं बताओ भाई। क्वेश्चन नंबर 98 एक तरीके का समझ लो मुहावरा ही है, तो 98 का हमारा सी ऑप्शन हो, कंगाली में आटा गीला, कि भाई ये भैंस भी मर गई और चोरी भी हो गई। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 99, कौन कि कौन सी संज्ञा भाववाचक संज्ञा नहीं है। अब इसका आंसर आपको नीचे कमेंट में बताना है, क्योंकि बहुत कंफ्यूजिंग ये क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको ही करना है, थोड़ा सा सोच करके ही आंसर करिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 100, गोस्वामी जी ने रामचरितमानस की रचना की में कौन सा शब्द, जो रेखांकित शब्द है उसमें कौन सी संज्ञा होगी। गोस्वामी पे देखो आप एक रेखा पे आया हुआ है, तो 100 का करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, तो गोस्वामी जी, ये एक नाम ही तो है, तो नाम के लिए क्या करते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, सिंपल सा क्वेश्चन है, तो 100 का बी ऑप्शन होगा। तो हमने इस पूरी सीरीज में 5 सीरीज कवर किए हैं और 5 सीरीज में हमने 100 क्वेश्चन कवर कर दिए हैं। 100 में से आपको बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके आने वाले एग्जाम में देखने को ज़रूर मिलेंगे। आगे इसी तरीके से हम और सेशन को करेंगे ताकि आपका जो एग्जाम है ना वो बहुत अच्छे तरीके से कवर हो जाए। छोटा-छोटा सेशन करते हैं ताकि आप लोगों को बहुत बोरिंग भी ना लगे और कम टाइम में आप ज़्यादा क्वेश्चन को कवर कर सकें। तो 100 क्वेश्चन हमने कवर कर दिया है। सेशन पसंद आया करे तो लाइक किया करिए। आवाज़ पहली बार आप सुन रहे हैं चैनल सब्सक्राइब करना, और हाँ नीचे आपको कमेंट में ज़रूर बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, और एक छोटी सी जानकारी आपको और देनी है जो मैंने बुक आपको स्टार्टिंग बताई थी उसके बारे में। तो चक्षु पब्लिकेशन किताब मैंने आपको बताई थी, उनकी हर एक एग्जाम की गाइड भी मार्केट में आपको अवेलेबल मिल जाएगी। तो आप चाहें तो ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन स्टोर पे किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए गाइड भी परचेज कर सकते हैं। तो thank you so much for watching this video. अगर वीडियो पसंद आई है लाइक करिएगा, आवाज़ पहली बार आप सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।